राजा जनक, अब अपने आत्म ज्ञान की पुष्टी करते हुए, मुनिय अश्टावक्र से कहते हैं, क्वा स्वपना, क्वा सुशुप्तिर्वा, क्वा च जागरणम दथा, क्वा तुरियम भयम वापि, स्वा महिमनी इस्थितस्यमे, अपनी महिमा में स्थित हुए, मुझको कहा स्वपना, कहा सुशुप्ति, और कहा जागरत है, और कहा तुरिय अवस्था का भय है, ऐसा ग्यानी, जागरत, स्वपना, सुशुप्ति, एवं तुरिय चारों अवस्थाओं से पार हो जाता है, ये चारों अवस्थाएं शरीर, मन इवं बुद्धी की ही है तुरी ये अवस्था भी अंतह करण की है चेतना इन से पार की अवस्था है जहां इनका कुछ भी अनुभाव नहीं होता राजा जनक आगे कहते हैं क्वदूरम् क्वश्मीपम्वा अपनी महिमा में स्थित हुए मुझको कहां दूर है, कहां समीप कहां बाहिय है, कहां आभ्यंतर है स्थूल कहां और सुक्ष्म कहां है आत्मा की महिमा में स्थित हुए ग्यानी के लिए दूर तथा समीब, बहिये तथा आभ्यंतर, स्थूल तथा सूक्ष्म का भेद ही समाप्त हो जाता है क्योंकि आत्मा दूर भी है, एवं समीब भी, वह बाहर भी है, भीतर भी, स्थूल भी है, सूक्ष्म भी एसी ही स्रिष्टी है, जो पिंड में है वही ब्रह्मांड में है, सूक्ष्म ही स्थूल का कारण है, स्थूल भी सूक्ष्म में परिवर्तित हो जाता है उर्जा और पदार्थ भिन्न नहीं है एक दूसरे में रूपांदरन हो जाता है वैज्यानिक जिसे क्वांटा कहते हैं वैसा ही आत्मा का स्वरूप है न स्थूल न सूक्ष्म न पदार्थ है न तरंग और नहीं दोनो राजाजनक आगे कहते हैं अपनी महिमा में स्थित हुए मुझको कहां मृत्यू है अथवा कहां जीवन कहां लोग है कहां इसका लोकिक व्यवहार कहां लय है और कहां समाधी आत्मा का न जन्म होता है नाहीं मृत्यू वह है तो सदा है जिसका जन्म है उसी की मृत्यू है यदि जन्म न हो तो मृत्यू भी नहीं है आत्म ज्यानी आत्मवत हो जाने से कहता है कि न मेरी मृत्यू है नाहीं जीवन मृत्यू और जीवन शरीर का ही होता है आत्मा तो अमर है आत्मा के लिए लोक तथा लोकिक व्यवहार भी नहीं है इनका भी संबंध शरीर से है ले और समाधी भी मन की है आत्मा एक ही है उसका ना किसी में ले होता है ना उसकी समाधी लगती है ये सब अज्ञान जनित धारणाई ही छूट सकती है जनक आगे कहते हैं अलम त्रिवर्ग कथया योगस्य कथया प्यलम अलम विज्ञान कथया विश्रान तस्य ममात्मनी अपनी आत्मा में विश्रान थुए मुझको त्रिवर्ग की कथा का क्या तात्परिये है योग की कथा भी परियापत है विज्ञान की कथा भी परियाप्त है जो ज्यानी पूनता को प्राप्त हो गया उसके लिए धर्म अर्थ काम आदी की कोई अपेक्षा नहीं रहती क्योंकि सिद्धि प्राप्त होने पर साधन वेर्थ हो जाते है इसी प्रकार योग और विज्ञान की भी आवश्यक्ता नहीं है जब कुछ पाना ही शेश नहीं रहा तो इनका प्रियोजन ही समाप्त हो गया सब छूटकर एक आत्मा में स्थित होकर योगी सब कुछ पा लेता है यही तो परमधर्म है इस प्रकार अष्टावकर गीता में उननीस्वा प्रकरण समाप्त होता है बीस्वे प्रकरण का प्रारंभ करते हैं राजा जनक अपनी जीवन मुक्ति की दशा का वर्णन करते हैं कहते हैं क्वभूतानी क्वदेहोवा क्वेंद्रियाणी क्वचवामनह मेरे निरंजन स्वरूप में कहां पंच भूत है, कहां दे है, कहां इंद्रियां है, अथवा कहां मन है, कहां शून्य है और कहां नई राश्य है राजा जनक अपनी जीवन मुक्ती की दशा का वर्णन करते हुए कहते हैं, कि मैं आत्मा में अवस्थित हो गया, इसलिए इन सब भूत विकारों से मुक्त हो गया मेरा यह आत्मा स्वरूप निरंजन है, निर्दोश है, अद्वय है, शुद्ध है, इसमें विजाती ये तत्व कोई भी नहीं है, सब सन्युक्त है, भिन्नता कहीं भी दिखाई नहीं देती अज्ञान की स्थिति में मेरी चित्रूपी कैमरे की प्लेट पर इन सभी आकारों संसकारों आदी के चित्र बनते थे, किन्तु यह आत्मा दर्बन की भाती है, इस पर चित्र बनते ही नहीं, यह साक्षि मात्र है, द्रश्टा मात्र है, इसमें विकार पैदा नहीं होते, ध इसलिए मेरे स्वरूप में ये पंच भूत, देह, इंद्रियां, मन आदी नहीं है, इसमें शून्य भी नहीं है, नहीं नई राश्य है, क्योंकि यही पूर्ण है, यही आत्मा की महिमा है। गता द्वंद्वस्य में सदा, सदा द्वंद्वर रहित मुझको कहां शास्त्र है, कहां आत्म विज्ञान है, कहां विशय रहित मन है, कहां तृप्ति है, कहां तृष्णा का अभाव है, जहां द्वंद्व है, वहां मन है, चैतन्य आत्मा में द्वंद्व है ही नहीं, वहा स्त्री पुरुष का भेद भी नहीं है जड़ चेतन प्रकृती पुरुष सगुण निर्गुण ज्यान विज्यान त्रिशना त्रिप्ती आदी के सब भेद समाप्त होकर एक ही तत्व शेश रहता है दो होने पर ही भेद प्रतीत होता है इसलिए जनक कहते हैं कि आत्म ज्यान प्राप्ती पर मैं द्वंद्व रहित हो गया अब न मुझे शास्त्र की आवश्यक्ता है कि मैं उन्हें पढ़कर आत्मा कैसी है इसे जान लूँ आत्म विज्यान की भी मुझे आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि अध्ययन से जो जाना जाता है वह बोध्धिक होता है मैं तो स्वयम आत्मा हूँ अतहा अब मुझे शास्त्र इवं विज्यान पढ़कर क्या करना है मैं विश्यरहित मन की भी बात नहीं सोचता जैसा कि अश्टावकर ने प्रथम सूत्र में ही कहा कि विशयों को विश के समान छोड़ दे विशय छोड़ने पर मन जब विशय रहित हुआ तो मन की कलपना ही कहा रही इस स्थिति में त्रिप्ती भी नहीं है क्योंकि त्रिप्ती का अनुभव भी अत्रिप्त को ही होता है तृष्णा का अभाव हो गया ऐसा भी विचारब नहीं उड़ता ऐसे स्थिति में मैं अवस्थित हो गया हूँ जनक आगे कहते हैं क्वविद्या क्वचवा विद्या क्वाहम क्वेदं ममक्ववा क्वबंधा क्वचवा मोक्षः स्वरूपस्या क्वरूपिता स्वरूप की कहां रूपिता है कहां विद्या है और कहां अविद्या है कहां मैं है अथ्वा कहां यह है कहां मेरा है कहां बंध है अथ्वा कहां मोक्ष है आत्म ग्यानी की स्थिति अनिर्वचिनी यह होती है उसे अभिव्यक्त करना कठिन है जनक उस थिती का वर्णन करने का प्रयास कर रहे हैं कि आत्मा ही निजस्वरूप है अन्य सभी स्वरूप ओड़े हुए हैं जो भ्रह्म से सत्य प्रतीत होते हैं अतहा ये माया मात्र है इस माया का परदा हटने पर निजात्म स्वरूप का बोध होता है किन्तु इसकी भी रूपिता नहीं है आत्मा का कोई रूप नहीं है जिसे देखा जा सके जिसका वर्णन किया जा सके आत्मा में विद्या अर्थात ग्यान तथा अविद्या अर्थात संसार भी नहीं है क्योंकि ये दोनो भ्रांतियां हैं दोनो ही माया हैं आत्मा में मैं अत्वा यह का भेद ही नहीं है क्योंकि अहंकार से ही मैं की प्रतीती होती है एवं मैं होने पर ही यह का आभास होता है आत्मा एक ही है उसमें दूसरा कोई है ही नहीं इसलिए यह भेद भी नहीं रहता जहां मैं नहीं वहां मेरा भी नहीं है आत्मा का कोई बंध नहीं है इसलिए मोक्ष भी नहीं है बंध मात्र अज्ञान के कारण है जब तक अज्ञान है तभी तक बंध है आत्मा स्वयम ज्ञान है उसका कोई बंध नहीं है न उसका मोक्षी ही है वह तो नित्य है बंध और मोक्ष दोनों का कारण अहंकार है निर अहंकारी दोनों से मुक्त होता है जनक आगे कहते हैं मुझ सदैव निर्विशेश को प्रारब्ध कर्म कहा है अत्वा जीवन मुक्ती कहा है और कहा यह विदेह कैवल्य ही है शास्त्र कहते हैं कि आत्मग्यान होने पर संचित कर्म नश्ट हो जाते हैं तथा क्रियमान कर्म का फल नहीं भोगना पड़ता क्योंकि करतापन न रहने से भोगतापन भी नहीं रहता किन्तु प्रारब्ध कर्म तो भोगने ही पड़ते हैं उनके भोगे बिना विदेह मुक्ती नहीं होती, किन्तु जनक इनसे भी आगे, सभी शास्त्रों की मान्यताओं से परे की बात कहते हैं, कि मैं आत्मा ही हूँ, जो सदा निर्विशेश है, क्योंकि वह अद्वईद है, सभी विशेशताओं से परे है, कोई सामान्य है, तभी उसका विशेश होगा आत्मा में दो हैं ही नहीं इसलिए सामान्य और विशेश का भेद भी उसमें नहीं हुआ यह भेद द्वाईत के कारण ज्यात होता है जो अज्यान मात्र है इसलिए आत्मा का प्रारब्ध कर्म भी नहीं है इसलिए जीवन मुक्ती भी नहीं है यदि प्रारब्ध कर्म जिन्हे भोगना है तो इसका आर्थ है भोगने वाला अहंकार विद्यमान है वरना भोगेगा कौन आत्म ज्यानी अहंकार रहित शुद्ध चैतन्य मात रहे जो न करता है न भोगता फिर प्रारब्ध कर्म का अस्तित्व ही कहा रहा इसे भोगने वाला अहंकार रहा नहीं तथा आत्मा भोगती नहीं इसलिए ये भी व्यर्थ हो गए ये भी नश्ट हो गए फिर जीवन मुक्त है भी नहीं और जब जीवन मुक्त नहीं है तो विदेह कैवल्य भी नहीं है विदेह मुक्ती भी तभी होगी आत्म ग्यानी जब अहंकार को बचा लेता है तभी जीवन मुक्ती और विदेह कैवल्य की बात उठती है जनक ने इसे भी छोड़ दिया अतहा वे इनसे भी पार होकर केवल आत्मा में स्थित हो गए यही परम अवस्था है जिसको कोई शास्त्र भी इतनी निर्भीकता से नहीं कह पाया जैसा जनक ने कह दिया अभी वेक्ति की ऐसी अपूर्वक्षम्ता अन्या किसी ज्यानी में नहीं है ना किसी शास्त्र में है इसलिए अश्टावक्र गीता अध्यात्म का शिरोमनी गरंथ है जिसकी तुलना नहीं है जनक कहते हैं कोव करता, क्वचवा भोगता, निश्क्रियम, स्फुरणम क्ववा क्वप्रोक्षम, फलम क्ववा, निश्वभावस्यमे सदा सदा स्वभाव रहित मुझको कहां करता पन है, कहां भोगता पन है अथ्वा, कहां निश्क्रियता है, और कहां स्फुरण है कहां अपरोक्ष ग्यान है, और कहां फल है अज्यानी मन और अहंकार में जीता है चित्त की वृत्तियों के इस फुरण से ही स्वभाव बनता है तथा अहंकार के कारण ही वहें अपने को करता मानता है अपने को करता मानने के कारण ही वहें कर्म फल का भोगता होता है मनुष्य में सक्रेता भी तभी आती है जब वह फल की आकांक्षा से कारिय करता है यदि फल की आकांक्षा नहो तथा आत्म ग्यानी भी नहीं है तो वह निश्क्रिय तथा आलसी हो जाएगा किन्तु ग्यानी इन सबसे भिन स्वभावाला होता है वह मन तथा अहंकार के स्वभाव से रहित होकर केवल साक्षी भाव से जीता है इसलिए उसमें करतापन भी नहीं है कि मैं यह कर रहा हूं करतापन न होने से भोगतापन भी नहीं है वह कर्म का त्याग करके आलसी भी नहीं होता निश्क्रिय भी नहीं होता किन्तु चित्त कीस फुरणा भी उसमें होती नहीं है क्योंकि वासना नहीं है वह कर्म के विशय में प्रत्यक्ष ज्ञान भी नहीं रखता कि यह कर्म करना है इससे इतना लाव इतनी हानी होगी इत्यादी मैं भाव रहने से ही प्रत्यक्ष कर्म होते हैं वह उन्ही का फल होता है, ज्यानी तो दोनों से मुक्त होता है, जनक आगे कहते हैं, क्वा लोका, क्वा ममुक्षुर्वा, क्वा योगी ज्यानवान क्वा, क्वा बध्धह, क्वचवा मुक्तह, स्वा स्वरूप अहमद्वय, मुझ अद्वय स्वरूप को कहां लोग है अत्वा कहां ममुक्षु है कहां योगी है कहां ज्यानवान है कहां बद्ध है और कहां मुक्त जनक कहते हैं कि मैं आत्मा हूँ जो अद्वय स्वरूप है स्रिष्टी में दो हैं ही नहीं आत्मा परमात्मा जीव ब्रम्ह प्रकृति पुरुष आदि का विभाजन सृष्टी में कहीं नहीं है सभी उस एक ही आत्मा का विस्तार है दो को तो मानना ही अज्ञान है भ्रांती है मैं आत्मा होने से अद्वय हूँ मुझे अज्ञान के कारण जिन भिन्नताओं की प्रतीती हो रही थी वह नश्ट हो गई है अब मेरे लिए न कोई लोग है जहां मैं रहूं क्योंकि मैं ही सर्वतर हूं मेरा कोई निश्चित स्थान नहीं हो सकता न मेरी मुमुक्षा है कि मैं मोक्ष प्राप्त करूँ क्योंकि मैं जहां हूँ वही मोक्ष है मोक्ष मुझसे भिन्ह नहीं है योगी मार्ग पर है वह चल रहा है उसे अभी पाना है वह साधक है तथा ग्यानवान वह जिसे ग्यान हो गया है किन्तु मैं आत्मवत होने से स्वयम ग्यान हूँ, ग्यानवान नहीं हूँ, क्योंकि ग्यानवान एवं ग्यान भिन्न नहीं है, मैं न बद्ध हूँ न मुक्द हूँ, क्योंकि न आत्मा का कोई बांधने वाला है, ना ही वह मुक्द होती है, वह तो सदा एक ही भाव में रहत एसा ही मैं हूँ जनक कहते हैं को स्रिष्टि ही कोच संगा रहा कोच साध्यम कोच साधनम कोच साध कहा कोच सिध्धिर्वा स्वस्वरूप अहमद्वय मुझ अद्वय स्वरूप को कहा स्रिष्टि और कहा संगार कहा साध्य है और कहा साधन है कहा साधक है अत्वा कहा विभिन्न धर्म स्रिष्टी एवं उसकी प्रलय संबंधी विभिन्न धारणाय विक्त करते हैं कुछ कहते हैं कि यह स्रिष्टी अनादी है इसे किसी ने बनाया नहीं है यह कभी नश्ट नहीं होगी तो कुछ कहते हैं परमात्मा ने छे दिन में स्रिष्टी बनाई वही इसका संचालन कर रहा है वही इसका संगार भी करेगा कुछ कहते हैं स्रिष्टी परमात्मा की अभिवेक्ती है एक ही ब्रम्ह विभिन रूपों में अभिवेक्त हुआ है फैलना विस्तार को प्राप्त होना है इसका गुन है स्रिष्टी का निर्मान संकल्प से हुआ एक सीमा तक इसका विस्तार होगा इसके बाद वह पुनाह सिकुडेगी एवं निजस्वरूप ब्रम्ह में पुनाह विलीन हो जाएगी यही प्रलै की स्थिती होगी विज्ञान भी मानता है कि पदार्थ और उर्जा भिन्न नहीं है पदार्थ उर्जा का द्रिश्य रूप है इवं उर्जा पदार्थ का द्रिश्य रूप दोनों एक दूसरे में परिवर्तन शील है पदार्थ कभी नष्ट नहीं होता उसका उर्जा में रूपांतर हो सकता है इवम उर्जा पुना पदार्थ का रूप ले सकती है भारती ये अध्यात्म की धारणा भी पूर्ण रूपेन वैज्यानिक है वह नहीं कहता कि परमात्मा ने कुम्भकार के जैसे स्रिष्टी से अलग कहीं आकाश में बैठकर छे दिन में उसे बनाया तथा यह उसके आदेशा नुसार चल रही है वह चाहे तब इसका संघार कर सकता है ऐसी धारणा अव्वैज्यानिक है बचकानी है मूरता पून है ऐसी धारणा क्षुद्र बुद्धी का अनुमान मातर है कि स्रिष्टी है तो उसे कोई बनाने वाला होना चाहिए बिना बनाए एक घड़ा भी नहीं बन सकता तो बिना बनाए स्रिष्टी कैसे बन सकती है किन्तु यह अग्ज्यानिकी कलपना मातर है अद्वाइतवादी कहते हैं कि परमात्मा कोई वेक्ती नहीं है जो एक स्थान पर बैठा है और वहीं से स्रिष्टी का निर्मान संचालन कर रहा है तथा वही संधार भी कर रहा है वह कहता है कि परमात्मा एक विराट, चेतन उर्जा है, असीम है, उसे परिभाशा में नहीं बांधा जा सकता वही उर्जा विभिन्न रूपों में अभिव्यक्त हुई है, समस्त रूप उसी के हैं, वही अस्तित्व है, वही मूर्थी में भी है समस्त प्राणी एवं वनस्पती में है, तो पत्थर में भी वही उर्जा है, उर्जा ही घनी भूथ होकर पत्थर दिखाई देती है इसलिए परमात्मा और उसकी कृति भिन्न नहीं है, दो नहीं है, स्रष्टा और स्रिष्टी दो नहीं है, एक ही है अद्वईत की ऐसी अनूठी धारणा अन्ने किसी धर्म में नहीं है यही धारणा पूर्ण वईज्ञानेक है, सूफी, थियोसोफी, बुद्ध, लाओटस, तंत्र, इत्यादी इसी दृष्टी का समर्थन करते है फिर यदी परमात्म है, तो उसे पाया भी जा सकता है यहे विवाद, तर्क, इवं शास्त्र से प्राप्त नहीं होगा विज्ञान की प्रयोग शाला में नहीं देखा जा सकता उसको पाने का मार्ग है ध्यान तथा प्रेम राजा जनक सद्गुरू के कारण केवल बोध मात्र से इस अद्वय स्वरूप को उपलब्ध हो गए वे कहते हैं कि जब संपोन सृष्टी आत्मा का ही विस्तार है तो आत्मा ही मूलतत्व है, वही अस्तित्व है फिर उससे भिन्न न कोई स्रिष्टी है न उसका संगहार है क्योंकि अस्तित्व कभी नष्ट नहीं होता उर्जा नष्ट नहीं होती जिसने आत्मा को पा लिया उसके लिए साध्य, साधन, साधक, एवं सिध्धी, सब व्यर्थ है ये सब तो अज्ञानी के लिए है इस प्रकार अश्टावक्र गीता का यह भाग यहीं संपूनता को प्राप्थ होता है शेश अगले अंक में